सब्सक्राइब कीजिए govt employees news channel को और बेल आइकन को दबाइए हर खबर सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का government employees news YouTube channel में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को मालूम होगा, लगभग ढाई लाख gramin dak sevak कर्मचारी हैं वो जीडीएस पे कमेटी रिपोर्ट को लागू करवाने के लिए पिछले 10 दिन से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर हैं और इसकी वजह से ग्रामीण क्षेत्रों में जो डाक सुविधा है वो पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो चुकी है और लगभग 95% जो क्षेत्र हैं देश भर के उसमें जीडीएस हर जो कर्मचारी हैं वो हड़ताल पर हैं और पूरी तरह से डाक सेवा अस्त व्यस्त हो चुकी है। और इसी के लिए डाक सचिव ने आज 21 मई 2018 को सभी जीडीएस कर्मचारी हैं उनसे ये रिक्वेस्ट किया है कि आम पब्लिक की जो हो रही परेशानी है उसको ध्यान में रखते हुए हड़ताल को जल्दी से जल्दी ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि अप्रैल सॉरी मई महीने की जो सैलरी है उसका भुगतान भी नहीं हो पा रहा है और इसकी वजह से सभी जो लाभार्थी हैं उन्हें दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। और इसमें जो जीडीएस पे कमेटी रिपोर्ट के बारे में इन्होंने यहाँ पे एक बात की है और वह इन्होंने ये बताया कि विभिन्न जो विभाग हैं या डिपार्टमेंट्स हैं उनके पास में से या जो जीडीएस पे कमेटी रिपोर्ट है उसको अप्रूवल लेना बाकी है, इसलिए 30 दिन का समय और इन्होंने यहाँ पे मांगा है। तो यहाँ पर डाक सचिव ने ये रिक्वेस्ट की है कि विभिन्न जो डिपार्टमेंट जो कि इन्वॉल्व है इन्वॉल्व है जीडीएस पे जो है उसके पे और अलाउंसेस से, तो इसके लिए 30 दिन का समय यहाँ पर और मांगा है। लेकिन इसी के बीच में जो ऑल इंडिया gramin dak sevak यूनियन है उसकी तरफ से एक खबर आई है कि सरकार की तरफ से लगभग 18 महीने के बाद में भी जीडीएस पे कमेटी रिपोर्ट को लागू नहीं किया गया, इसलिए डाक विभाग के द्वारा जो हड़ताल की गई है इसको भी उन्होंने नहीं माना है और इस हड़ताल को 11वें दिन यानी कि कल 1 जून 2018 को भी जारी रखने का निर्णय यहाँ पर लिया है। और इसमें कल डाक जो भवन है दिल्ली में उसके सामने धरना दिया जाएगा और जो प्रमुख पोस्ट ऑफिस है वहाँ पर भी सभी जो जीडीएस यूनियन है वो भी कल धरना देंगी। तो एक तरफ से जो डाक सचिव हैं उन्होंने अपने अपील की है सभी जीडीएस कर्मचारियों से कि हड़ताल को जल्दी से जल्दी ख़त्म किया जाए और दूसरी तरफ ऑल इंडिया gramin dak sevak यूनियन की तरफ से कल भी इस हड़ताल को जारी रखने का निर्णय लिया गया है, क्योंकि जो अपील की गई है डाक विभाग सचिव के द्वारा उसमें उन्होंने बताया कि जो सरकार का रेवेन्यू है वो काफ़ी कम हो गया है और भी कई सारी प्रॉब्लम, और जैसे कि 30 दिन का समय यहाँ पे उन्होंने और मांगा है, लेकिन जीडीएस पे कमेटी रिपोर्ट को कमलेश चंद्र समिति कमेटी के द्वारा सबमिट किए हुए लगभग 18 महीने से ज़्यादा का समय हो चुका है और अभी तक सरकार ने जीडीएस पे कमेटी रिपोर्ट को लागू नहीं किया है। और इन्हीं मांगों को लेकर जो सभी जीडीएस कर्मचारी हैं वो हड़ताल पर चले गए थे और पिछले 10 दिन से वो हड़ताल पर हैं और इन्होंने इस हड़ताल को जारी रखने का यहाँ पर निर्णय लिया गया है। तो दोस्तों ये थी जीडीएस पे कमेटी रिपोर्ट के बारे में ताज़ा स्थिति और हड़ताल के बारे में ताज़ा स्थिति कि कल भी हड़ताल जारी रहेगी और डाक सचिव के द्वारा की गई जो हड़ताल है उसको सभी जो जीडीएस यूनियन है उन्होंने नहीं माना है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।